परिचाए बेटे, बिलिंग के लिए सभी वस्तुओं को मेज पर रखतो हाँ पिता जी हाँ पिता जी, मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूँ हाँ बेटे, पूछो पिता जी, दुकानदार सभी सबान के बारे में जानने के लिए प्रकाश युक्ति साधन का उप्योग करते हैं ये क्या है और ये कैसे काम करता है? बेटे, ये बारकोड स्कैनर यानि रेकी का कूट विक्षक है और ये फोटो डायोट के सिध्धान्द पर काम करता है ये रेखिय कूट सकेनर है और ये फोटो डायोट के सिध्धान्त पर काम करता है प्रकाश्ट रोज से वस्तू पर प्रकाश का उसर्जन होता है और फोटो डायोट दौरा परावर्तित प्रकाश विद्धुतिय सिंग्नल उत्पन्ण करता है ये अर्दचालक इलेक्ट्रोनिकी का एक अनुप्रयोग है ठीक है पिता जी, मैंने अपने सवाल का जवाब पा लिया अर्दचालक युक्तियों के बारे में मैं अधिक से अधिक जानकारी चाहता हूँ विद्यार्थियों, आज हम लोग अर्दचालक इलेक्ट्रोनिकी के बारे में बहुत कुछ अधियान करेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे आप्टो-ईलेक्ट्रोनिक संधी युक्ति का वर्ण्द करना फोटो डायोट को जानना प्रकाश उससरजन डायोट को समझना सौर्ड सेल का वर्ण्द करना संधी ट्रांजिस्टर का वर्ण करना उभनिस्ट उस्सर्जक ट्रांजिस्टर का विशलेशन करना प्राव वर्धक के रूप में ट्रांजिस्टर की व्याख्या करना दोलित्र के रूप में ट्रांजिस्टर का वर्ण करना लॉजिक गेट का वर्ण करना एक इक्रित परिपत का वाडन करदा Opto-Electronic संधी युक्तियां अर्थचालक डायोट में फोटोन द्वारा वाहग जनित होते हैं जो Opto-Electronic युक्ति कहलाते हैं प्रकाश किये अर्थचालक युक्तियों का प्रकाश किये तंतू संचार से उपभुगता इलेक्ट्रोनिकी के क्षित्र में उपयोगी है और हमारे समाज के बुनियादी धांचों की वेवस्था के निर्माण में अत्यावशक युक्तियों का उपकरण हो गया है ये तीन महतपूं आप्टो इलेक्ट्रोनिक युक्तियां हैं फोटो डायोट, प्रकाश उस्सरजन डायोट और सौर्सेल फोटो डायोट प्रकाश की ये सिगनल के लिए फोटो डायोट एक अभिक्राही है ये पश्चिदिशिक, बायसित, पी अन संधी है जिसे इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इस पर पढ़ने वाली रोशनी संधी के आविश रहीत खित्र में प्रवेश करती है जब डायोट उदीप्त में होता है तो परिपत में एक लगु धारा, पश्चिदिशिक संत्रिप्त धारा या रिसाव धारा प्रवाह के रूप में जानी जाती है ये धारा इलेक्ट्रौन छिद्र युग्म के अपवावेग के कारण होती है जो आविश रहास क्षित्र में ताप चनित हैं ये रिसाव धारा ताप मान के उठने से बढ़ता है रिसाव धारा प्रदीप दिस्तर में बढ़ोतरी के साथ बढ़ती है ये इसलिए होता है क्योंकि आतिधिक दीव्र प्रकाश फोटोन की संख्या बढ़ने के कारण आतिधिक संख्या में इलेक्ट्रौन छिद्र युग्म उत्पन करते हैं फोटो डायोड बिना किसी विलंब के प्रकाश का तुरंत प्रत्योत्तर देता है इसका अस्तिमाल द्रिश्य और अद्रिश्य प्रकाश किये सिगनल के संसूचन में होता है इसका उप्योग प्रकाश किये संचार प्रकाश किये सुचन और वन पहचान में होता है प्रकाश उसर्जन टायोट ये एक अर्धिचालन संधी टायोट है जो प्रकाश उसर्जित करता है जब अग्रिद दिशिक बायस में इसके होकर धारा प्रवाहिद होती है. ये एक प्रकाश उसर्जन टायोट है जो गैलियम और आर्षिनाइट या कुछ अन्य उप्युक्त अर्धिचालक पदार्थ से मिलकर बना होता है. प्रकाश उर्जा बहुत ही कम दूरी तै करके आवेश रासी ग्षित्र में पहुँच जाती है. जब किसी अग्रिदिशिक बायस को पी-एन संधी पर लागू किया जाता है तो अवरोध उचाई कम हो जाती है और परियाप्त अग्रिदिशिक बायस के साथ प्रायोकिक तौर पर आवेश रास इस्तर गायब हो जाता है. अग्रिदिशिक बायस इस्तिती के अंतरगत जब कोई धारा पी-एन संधी से होकर प्रवाहित होती है तो इलेक्ट्रोन चिद्र की कुछ जोडियां असंगटित हो जाती हैं और प्रत्यक असंगटन फोटोन में वृत्थी देता है. उस्सरजित प्रकाश की आवरित्ती मुक्त उर्जा पर निर्भर करती है जो बदले में बैंड अंतराल पर निर्भर करती है. उस सर्जित प्रकाश की तीवर्दा फोटोन की संख्या पर निर्भर करती है जो पदले में इसकी जगहे पर असंगटन की संख्या पर निर्भर करती है LED प्रकाश के सभी रंगों को उस सर्जित होने पर राप्त होते हैं LED के संचालन के लिए कम वोल्टेज और उर्जा की जरूरत होती है वे प्रकाश ये संचार युक्तियों, टीवी रिमोट और कैलकुलेटरों में संख्यात्मक प्रदेशन के लिए होता है सौर सेल सौर सेल मौलिक रूप से सौर उर्जा को विद्धिय उर्जा में परिवर्थित करती है प्रकाश उर्जा धातू से इलेक्ट्रोनों को मुक्त कर धातू सदह पर गिरने से बनती है फोटोन की प्राप्त उर्जा धातू की कारपणाली से बड़ी या समान होती है एक पियन संधी डायोट सौर उर्जा को अफशोशित कर इलेक्ट्रोन और छिद्र प्रदान करते हैं पी धातू शीर्ष पर N पदार्थ की मुठाई के तुल्ना में काफी पतले होते हैं इस प्रकार सौर उर्जा फोटोन शीर्ष कांच की खड़की से रिसकर प्रभेश करता है और संधी के दोनों तरफ आसानी से पहुच जाता है फोटोन P और N दोनों धातूँ संयों जखता इलेक्ट्रोन से टकराते हैं और उन्हें परियाप्त उर्जा प्रदान करते हैं ताकि वे अपने जनक परमाड़ों को छोड़ते हैं इस प्रकार संधी के दोनों और अच्छी संख्या में इलेक्ट्रोन छिद्र युक में जनित करते हैं यहां एनोड और कैथोड के बीच विभवांतर उत्पन होता है ये विभवांतर एक बाहे भार्व प्रतिरोत के मात्यम से धारा का प्रवाह प्रदान कर सकता है संधी टांजिस्टर संधी टांजिस्टर संधी डायोट का विस्तरित सरूप है जो तीन चिप्स के बीच दो संधिया है दो प्रगार के टांजिस्टर होते हैं NPN टांजिस्टर PNP टांजिस्टर NPN टांजिस्टर दो N पदार्थों के बीच P पदार्थ सेंडविच हो जाते हैं इस युक्ति को NPN transistor कहा जाता है. PNP transistor, दो P-पदार्थों के बीच N-पदार्थ सेंडविच हो जाते हैं. इस युक्ति को PNP transistor कहा जाता है. इलेक्ट्रोनों और छिद्रों दोनों की गती की वज़ा से धारा का प्रवा होता है. इस प्रकार इसे दोई धुरुविये संधी transistor कहते हैं. दोई धुरुवी संधी transistor के अव्यव सभी पदार्थों को दो संधी स्तरों के बीच तीन विभागों में बाटा जाता है. उस सर्जक ट्रांजिस्टर का पहला चिप उस सर्जक होता है जो भारी माधित अब द्रवी अर्थचालक हैं. ये अगले चिप तक मुबाइल चार्ज की आपूर्थी पहुँचाने के लिए जिम्मेदार हैं जिस कारण भारी माधित रहता है. आधार ये ट्रांजिस्टर का मध्ध चिप है जो काफी हलका माधित रहता है. किनारे के चिप के मुबाइल चार्ज वाहक संग्रह करने की जिम्मेदारी निभाता है. ये सभी तीन चिपों में सबसे मोटा होता है. ये सामाने रूप से माधित चिप है. ट्रांजिस्टर बायस ट्रांजिस्टर के सामाने संचालन में अधिकांश आवेश भारी मादित उस सर्जक आधार क्षित्र में इस्थानांत्रित होकर आधार का निर्मान करते हैं। उसके बाद संग्रह क्षित्र में चले जाते हैं। उस सर्जक से आधार में अवस्थांतर के लिए उनके बीच प्रतम संधी अगर दिशिक बायसित होनी होती है। पूर्ण अवस्था आवीश के रूप में उस सर्जक आधार क्षित्र में पहुंचता है, तो वो संग्रहा क्षित्र की ओर आकर्शित हो सकता है। यदि संग्रहा का किनारा सिर्फ पाश्च दिशिक बायस है। ट्रांजिस्टर की टर्मिनल धारा विभिन टर्मिनल धाराओं के लिए हम PNP ट्रांजिस्टर को समझने पर विचार करते हैं। उस सर्जक धारा आई-ई प्रतम संधी पर अग्रिदिशिक बायस के साथ अधिकांश आवेश का PNP उस सर्जक से आधार की ओर गतिशील होता है। इस संस्थापिद धारा को उस सर्जक धारा कहते हैं। आधार धारा आई-ई-पी होल के आधार चित्र में पहुँचने पर उन में से अधिकतर संग्रहक में इस्थानांत्रित हो जाते हैं। इन में से कुछ संग्या में होल आधार से अफवाहित होकर धारा इस्थापिद करते हैं। ये आधार धारा कहलाते हैं। संग्रहक धारा आई-ई-ई अधिकतर होल आधार से संग्राहक की ओर जाते हैं और धारा उत्पन करते हैं ये संग्राहक धारा कहलाते हैं IE बराबर IB जमा IC PNP और NPN वास्तविक्ता को छोड़कर इन सब में धारा की अवधारणा समान है और सभी धाराएं दोनों मामलों में विप्रीति दिशा में होती हैं उभे निष्ट उस्सर्जक ट्रांजिस्टर निवेश लाक्षनेक सामान उस्सर्जक विन्यास में सामान या भूमी की तरफ का प्रतिक वोल्ड तास्रोत उस्सर्जक से जड़ा होता है निवेश अभी लाक्षने अचर संग्रहक उस्सर्जक वोल्ट ता VCE पर आधार उस्सर्जक वोल्ट ता VPE के साथ आधार धारा की विविदता IB transistor का निवेश अभी लाक्षणिक कहलाता है VCE बराबर शूनने इसके लिए अग्रिद दिशिक बायसिद डायोट का निवेश अभी लाक्षणिक है अचर VBE के साथ VCE में रिद्धी होती है जिसके प्रभाव से VCB में भी रिद्धी होती है इसकी वजह से प्रभावी आधार की चौड़ाई में कमी होती है और परिणाम सरूप पुनर स्थापन आधार धारा में कमी आती है SI transistor के लिए VBE लगभग 0.7V है VCE परियाप्त रूप से 0.7V से ज़्याता है तो पाश्च दिशिक बायस VCB का परिमान आधार संग्रहक संधी तक उच्छ रहता है निवेश प्रतिरोध इसे अच्छ संग्रहक उस सर्चक वोल्टता में परिणामी परिवर्तन के आधार उस सर्चक वोल्टता में आनुपात की परिवर्तन के रूप में परिभाशित किया जाता है उभेनिष्ट उस सर्चक टांजिस्टर निर्गत अभी लाक्षणिक निर्गत अभी लाक्षणिक अचर आधार धारा आईबी पर संग्रहक उस सर्चक वोल्टता VCE के साथ संग्रहक धारा IC में परिवर्तन निर्गत अभी लाक्षणिक टांजिस्टर कहलाता है संत्रिप्तिक शेत्र और संग्राहक संधी पाश्च दिशिक बाईसित है विच्छेद क्षेत्र इस क्षेत्र में दोनों संधी पाश्च दिशिक बाईसित है और ट्रांजिस्टर धाराएं नकण है ट्रांजिस्टर की कुंजी आफ करने की स्थिती विच्छेद धंग में होती है निर्गत प्रतिरोद अचर आधार धारा पर निर्गत प्रतिरोद को संग्राहक उत्सर्जक वोल्टिता में परिवर्तन और संग्राहक कलेक्टर में परिवर्तन के अनुपात के रूप में व्यक्त किया जाता है धारा प्रवर्थन कुनक संग्राहक उस्सर्जक वोल्टिता VCE के अचरमान के लिए इसे संग्राहक धारा में परिवर्थन और आधार धारा में परिवर्थन के रूप में परिभाशित किया जाता है जब ट्रांजिस्टर सक्रियस्थिदी में होता है प्रवर्धक के रूप में ट्रांजिस्टर प्रवर्धक सिगनल की एक शमता बढ़ाने वाली प्रक्रिया है प्रवर्धक एक युक्ति है जो परियाप्त मात्रा में बिना फेर पदल के प्रवर्धन महिया कराती है हम एक ट्रांजिस्टर के सक्रियक्षित्र में इसकी संचालन बिन्दू पर विचार करते हैं DC वोल्ट ता VCE बड़ाबर VCC घटा ICRC भी अचार रहेगा VCE और IB प्रवर्धक के संचालन बिन्दू को निर्धारित करते हैं यदि लगू जयावक्रिये वोल्ट ता DC आधार पर अध्यारूपित करें तो आधार धारा IB के मान पर जयावक्रिये परिवर्धन अध्यारूपित हो जाएंगे इसके परिणाम सो रूप संग्राहक धारा IC पर भी जयावक्रिये परिवर्धन अध्यारूपित हो जाएंगे जो निर्गत वोल्ट ता V0 के मान में भी तद अनुरूपी परिवर्धन उत्पन करेंगे VCC बराबर VCE जमा ICRL निव आई बराबर डेल्टा आई बी गुणा Rb जमा R I प्राप्त AC धारा निम्नती हुई है बीटा AC बराबर IC पर आई बी प्रावर्धक की प्राप्त वोल्ट ता को दिया गया है AV बराबर डेल्टा VCE बटे R डेल्टा आई बी या इसे इस प्रकार लिखा जा सकता है AV बराबर घटा बीटा ACRL बटा R रनात्मक मान पताता है कि निर्गत वोल्ट ता निवेश वोल्ट ता के साथ फेस के साथ विप्रेथ है प्रावर्धक से प्राप्त उर्जा AP बराबर बीटा AC और AV का गुणन फल है अभ्यास एक प्रावर्धक की रूप में हम एक उधार हन लेते हैं उभैनिष्ट उस्सर्जक प्रावर्धक के लिए प्राप्त धारा 52 है यदि उस्सर्जक धारा 4 मिली एंपियर है तो आधार धारा और संग्रहक धारा ग्यात करें हल को देखें दिये हुए मान है बीटा बराबर 52, IE बराबर 5 मिली एंपियर हम जानते हैं कि बीटा IC बटे IB के बराबर है इस व्यानिष्ट के सरली करण पर हम पाते हैं IB बराबर IE बटा 1 जमा बीटा अब व्यानिष्ट में मान रखने पर और गणना करने पर हम पाते हैं आई बी पराबर 0.08 मिली एंपियर. हम जानते हैं कि IC पराबर IE घटा IP. अव्यन्चक में मान रखने पर और गढ़ना करने पर हम पाते हैं IC पराबर 3.92 मिली एंपियर. यहां आधार धारा कमान 0.08 मिली एंपियर और संग्राहक धारा कमान 3.92 मिली एंपियर है. दोली दर के रूप में टांजिस्टर. एक प्रावर्थक को एक AC निर्गत सिगनल उत्पन करने के लिए AC निवेश सिगनल की आवशक्ता होती है. एक दोलित्र DC को AC में परिवर्थित करता है. ज्यादा तर दोलित्र निम्न शर्तों के साथ प्रवर्थक हैं. निवेश का धनात्मक पुनर भरण निर्गत के द्वारा देना आवशक है. पुनर भरण पत पर प्राप्त प्रवर्थक नश्ट होने वाले से अधिक होना चाहिए. किसी प्रवर्थक परिपत से बने दोलित्र परिपत संग्रहक पर समस्वरित परिपत है और पुनर भरण के लिए प्रेरक युक्मक है. उस सर्जक संधी अक्रित दिशिक बाइसित है जबकि संग्रहक संधी पाश्च दिशिक बाइसित है. कुन्डली L1 और L2 समान क्रोड में इस प्रकार है कि उनके पारस परिक युक्मित के माध्यम से प्रेरक युक्मक हैं. कुन्जी के दबाने पर संग्रहक धारा का अचानक L1 से होकर प्रवाशिरू हो जाता है. परिणाम सरूप वोल्टिता L कुन्डली के साथ प्रेरित होती है, जो संधारित्र C को मदद के लिए उस पुलर्टा के साथ आवेशित करती है, जिससे उस सर्चक परिपत के अग्रित दिशिक पाइसित है. संत्रिप्त अवस्था में पहुँचने पर संग्रहक धारा कमान बदलना बंद हो जाता है. यहां कुन्डली L में प्रेरित EMF लुप्त हो जाता है. AC धारा की आवरित्ती से प्राप्त संबंद F पराबर I बटे 2 पाई गुणा एक बटे LC का मूल. Logic Gate जिस सिगनल का मान समय के साथ सतत बदलता रहता है. उसे अनरूप सिगनल कहते हैं. सिगनल जिसके केवल दो संभव प्रिथक मान है. अनकी ये सिगनल कहलाता है. इस प्रकार के सिगनल सुविधा जनक धंग से दूई आधारी अंकन प्रणाली में व्यक्त किये जाते हैं. जिनके केवल दो अनक 0 और 1 है. Logic Gate अनकी ये परिपत हैं जो निवेश और निर्गत वोल्टता के बीच तारकिक सम्बंध हैं. मौलिक Logic Gate है OR और AND NOT NAND NOR सत्यापन सारणी एक सारणी जो सभी संभाव निवेश संयोजन को प्रदशित करती है और Logic Gate के लिए ततन रूपी निर्गत सत्यापन सारणी कहलाती है. Boolean Vengeck Logic Gate क्रिया कलापों को संग्षेप में व्यक्त करनी की विधी Vengeck सरूप है जिसे Boolean Vengeck के नाम से जानते हैं. और Gate एक और Gate को एक निर्गत के साथ दो याधिक निवेश हैं. यदि निवेश A या निवेश B या दोनों एक हैं तो निर्गत Y एक है. यानि यदि इन में से कोई भी निवेश उच्छ है तो निर्गत भी उच्छ है. एक एन्ड गेट में दू और अधिक निवेश और एक निर्गत होता है. एन्ड गेट का निर्गत Y एक होता है. जब सिर्फ निवेश A और निवेश B दोनों एक हूँ. नौट गेट ये सरवधिक मूल भूत गेट है जिसमें केवल एक निवेश तथा एक निर्गत होता है. यदि निवेश शून है तो ये एक निर्गत उत्पन्न करता है. तथा यदि निवेश एक है तो शून निर्गत उत्पन्न करता है. अर्थात ये किसी निवेश का अपने निर्गत पर व्यूत्क्रमित रूपांतर उत्पन्र करता है इसे उत्क्रमक या प्रतिलोमक भी कहते हैं लैंड गेट ये नौट गेट के बाद एक एंड गेट है ये निवेश A और B दोनों एक है तो निर्गत वाई एक नहीं है नैंड को सार्व भौमिक गेट कहा जाता है क्योंकि इस गेट के इस्तिमाल से हम दूसरे मूलभूत गेट जैसे और, एंड और नौट को भी महसूस करते हैं नौर गेट उसके दो यवस से अधिक निवेश और एक निर्गत है एक नौट का संचालन और गेट के बाद होता है और नौट और गेट देता है इसका निर्गत वाई एक है जब सिर्फ A और B शुन है एक एक रिद परिपत एक रिद परिपत लगू इलक्ट्रोनिक युक्ति है जो अर्ध चालक पदार से बनी होती है पहला एक रिद परिपत वर्ष 1950 में एकसस के जैक किलबी द्वारा उपकरण और फेरड चाइल्ड के रॉबर्ट नौइस द्वारा अर्ध चालक विक्सित किया गया था एक रिद चालक का उपयोग सुक्ष्म संगनक, श्रवे एवं द्रिश्य उपकरण और आटो मोबाइल के विभिन प्रकार की युक्तियों के लिए होता है एकी क्रित परिपतों को ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रोनिक घटकों द्वारा वर्गी क्रित किया जाता है ये निम्न है SSI लगुस्तरिये एकी करण 100 तक इलेक्ट्रोनिक युक्तियां प्रतिचेप MSI मध्यमिस्तरिये एकी करण सौ से तीन हजार तक इलेक्टोनिक युक्तियां प्रतिचेप LSI वरिहत इस्तरिये एकी करण तीन हजार से एक लाग तक इलेक्टोनिक युक्तियां प्रतिचेप VLSI वरिहतम इस्तरिये एकी करण एक लाग से दस लाग तक इलेक्ट्रोनिक युक्तियां प्रतिचेब ULSI अतीव रहतम स्तरिये एकी कराण दस लाग से उपर इलेक्ट्रोनिक युक्तियां प्रतिचेब क्या आप जानते हैं LED इंस्टेंट ओन हैं जिसकार्थ है कि वे अपनी सर्वोत क्रेश्ट चमक प्राप्त करने के लिए तुरंत चलाई जाती हैं सबसे बड़ा सौर उर्जा संयंत्र जर्मनी में है वे बावरिया सोलर पार्क और आउनिस्टाइन सौर विद्ध संयंत्र है आउनिस्टाइन संयंत्र 3500 घरों को 12 मेगवाट उर्जा प्रदान करता है 1971 में तरथम इंटेल 4004 चिपाया तब से ट्रांजिस्टर का संकुचिताकार 222 की गुणक में उपलप्थ है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं अर्दचालग डायोड में फोटों द्वारा वाहाग जनित होते हैं जो आप्टो इलेक्ट्रोनिक युक्ती कहलाते हैं प्रकाश की ये सिगनलों के लिए फोटो डायोड एक अभी कराही है LED अर्दचालन संधी डायोड है जो प्रकाश उस्सर्जित करता है जब अग्रिदिशिक बाइसित इस्तिती में इससे होकर धारा प्रवाहित होती है सौर सेल मौलिक रूप से सौर उर्जा को विद्धितिय उर्जा में परिवर्थित करता है तुई धुरुविये संधी टांजिस्टर में इलेक्ट्रॉन और होल दोनों के गतिमान होने से धारा का प्रवाह होता है टांजिस्टर का पहला चिप उस्सरजक होता है जो भारी मादिद अब्द्रवी अर्थचालक है ज्यादातर होल एक धारा के रूप में आधार से संग्रहक से होकर गुजरते हैं इसे संग्रहक धारा कहा जाता है लॉजिक केट अंकिये परिपत हैं जो निवेश और निर्गत वोल्टिता के बीच संबंद स्थापित करने के लिए निश्चित तर्क अपनाता है एक एक ग्रित परिपत अर्दुचालक पदार्थ से बना लगू इलेक्ट्रोनिक युगती है